हे हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Unacademy पे। मैं Deepak Kumar Singh. तो बच्चों, आज के इस सेशन में हम secularism पे आगे हम बढ़ेंगे। इसके पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको बताया कि secularism है क्या, ठीक है, उसके बारे में मैंने आपके साथ डिस्कशन किया। अब मैं जा रहा हूँ यहाँ पे आपको बताना है कि secularism हमारे Constitution को लेकर, मतलब like Indian secularism and Indian Constitution और साथ में सुप्रीम कोर्ट, तो हमारे Constitution में कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं, किस प्रकार से हम इसको देखेंगे secularism के टॉपिक को। तो एक तो डिस्कशन इस पे होगा। दूसरा डिस्कशन जो हमारा होने वाला है वो इस बात पे होगा कि सुप्रीम कोर्ट को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या-क्या डिसीजन दिए हैं और उसको लेकर हम अपने एक secularism के पार्ट को एक बार एनालिसिस करेंगे। तो ये पार्ट मैं यहाँ पे कंप्लीट कराऊंगा। इसके बाद में आगे वाले पार्ट पे हम लोग बढ़ेंगे, उस पर भी डिस्कशन करेंगे, लेकिन आगे उसके बाद मैं यूसीसी आपको कराऊंगा, तो आप निश्चिंत रहें, सारे टॉपिक आपके होंगे, डिटेल में होंगे, क्लियर है, अलग-अलग पार्ट में आपको मिलेंगे ताकि आपको भी उसको प्रिपेयर करना ईजी हो पाए। उससे पहले देखिए बच्चों, आपको बहुत ही अच्छा बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, आपको 50% ऑफ के साथ में 6 मंथ का फ्री मिल रहा है, ठीक है। आप अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो तो आपको 6 मंथ का एक्सटेंशन भी मिलेगा, 50% ऑफ भी मिलेगा। इसके अलावा आपके लिए क्रैश कोर्स भी आ रहा है प्रीलिम्स 2024 का और रफ्तार बैच जो है इंग्लिश में, ठीक है, ये 1 दिसंबर से बैच लाइव होगा, मंडे टू सैटरडे होगा, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप फाउंडेशन बैच जो है ias 2025 का, ये भी आप देख सकते हैं। आप यहाँ पे complete pre mains preparation, unlimited access to batches है आपके पास में, कॉम्प्रिहेंसिव स्टडी मटेरियल है, वन टू वन मेंटोरशिप है, pre and mains test series available है, दिसंबर 4 से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। मोर डिटेल के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। UPSC के जो ऑप्शनल सब्जेक्ट हैं, ठीक है, जैसे कि मैं अभी सोशोलॉजी ले रहा हूँ, आप दीपक वन कोड यूज करके सोशोलॉजी ऑप्शन यहाँ पे जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा ये नए ऑप्शन स्टार्ट हुए हैं तो आप इन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको इनमें से कोई करना हुआ तो। साथ ही UPSC का अल्ट्रा कॉम्बैट यहाँ पे अवेलेबल है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, तो आप इसमें भी पार्टिसिपेट ले सकते हैं, जो कि हर संडे कभी ना कभी कुछ कुछ चीज़ों में आपको देखने को मिलेगा। साथ में कि यूसीएससी भी हम लोग ला रहे हैं, उसकी डिटेल आपको जल्दी मिलेगी। इसके अलावा आप इस नंबर पे कॉल करके, ठीक है, आप बेनिफिट ले सकते हैं। जो Unacademy के जो आपके सब्सक्रिप्शन उनको एक साथ पे करने की जगह आप यहाँ पे मंथली पे कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि जो सेकुलर वर्ल्ड है या secularism जो है, इनके बारे में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था और एक ओवरव्यू, एक इंट्रोडक्शन हमारे माइंड में आ गया था कि secularism है क्या। अब आज की इस क्लास में हम लोग जा रहे हैं डिस्कस करने यहाँ से कि constitutional provision जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजंस हैं हम उन पर डिस्कस करेंगे। That embody India secular feature, जो भारत के सेकुलर फीचर को कहीं ना कहीं एक एम्बॉडीड करते हैं, मतलब एक भारत में जो है धर्मनिरपेक्ष जो है, ठीक है, अब भारत को बनाते हैं। तो इसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि रिलेशन इन सेकुलर स्टेट। बच्चों किसी भी सेकुलर स्टेट में ना तीन तरीके से रिलेशन देखे जाते हैं, ठीक है। कैसे मैं थोड़ा सा आपको एक डायग्राम बना के बता सकता हूँ, तो मैं आ, कोशिश करता हूँ आपको बताने की। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे तो एक स्टेट हो गया, एक इंडिविजुअल हो गया और एक आपका हो गया रिलीजन, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे सबसे पहला पॉइंट ये हुआ है कि सिटीजन एंड रिलीजन। इसका मतलब ये है कि कैसे इंडिविजुअल जो है वो रिलेट करता है अपने खुद के रिलीजन से। How individual relate to their own religion. अब ये इंडिविजुअल है और रिलीजन है, ठीक है। तो सेकुलर स्टेट में यहाँ पे आ जाता है प्राइवेट वर्ल्ड, मतलब एक इंडिविजुअल उसका जो रिलीजन है उसका प्राइवेट मैटर है, क्लियर है जी हाँ। एक ये पॉइंट आ जाता है। सेकंड आप देखेंगे यहाँ पे स्टेट एंड रिलीजन आ जाता है। स्टेट और रिलीजन जो होता है secularism में ये कंप्लीट सेपरेशन होता है, कंप्लीट सेपरेशन, ठीक है। एक सेकुलर स्टेट में क्या होता है वो मैं बता रहा हूं आपको। इसके अलावा देखेंगे स्टेट और रिलीजन। अच्छा, स्टेट और रिलीजन मैंने बता दिया, स्टेट और सिटीजन में बताना था। स्टेट और इंडिविजुअल के बीच में सिटीजन का रोल होता है, ठीक है। तो इंडिविजुअल स्टेट का सिटीजन है, स्टेट और रिलीजन में कंप्लीट सेपरेशन है और इंडिविजुअल और रिलीजन का प्राइवेट अफेयर है। लेकिन क्योंकि भारत में सभी धर्मों को एक मानकर हम सेकुलर हैं, इसको लेकर बहुत सारी, क्योंकि कितना कॉम्प्लेक्स है secularism India का कि एक आम इंसान को समझने में बहुत ही प्रॉब्लम होगी, जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में देखा था। लेकिन यहां पे भी मैं आपको डिफरेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स हैं उनके थ्रू बताने की कोशिश करूंगा कि किस तरीके से हमारे रिलीजियस न्यूट्रलिटी है, फिर गवर्नमेंट कहाँ पे इंटरफेयर कर सकता है, क्योंकि हम सभी को क्वेश्चन आता है ना कि सर अगर कंप्लीट सेपरेशन है तो ट्रिपल तलाक, सबरीमाला, ये क्या है, इनको लेकर जो जजमेंट हुआ किस बेसिस पे हुए। तो यहां पे क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि भाई कंप्लीट सेपरेशन है तो कहां है, क्या है। तो इन्हीं तीन रिलेशंस को हम अपने Indian Constitution के आर्टिकल्स के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे और यही सेकुलर स्टेट के रिलेशन होते हैं तीन लोगों के बीच में, मतलब तीन चीजों के बीच में, स्टेट, रिलीजन और इंडिविजुअल के बीच में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल फीचर अपहोल्डिंग सेकुलरिटी, मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वालिटी और नॉन डिस्क्रिमिनेशन के जो आर्टिकल्स हैं, ठीक है, that is fundamental to the Indian constitution ensuring equal treatment of all citizen regardless of the religion.
मतलब किसी भी व्यक्ति को, किसी भी इंडिविजुअल को उसके धर्म से ना जोड़ते हुए हम उस व्यक्ति को, उस सिटीजन को इक्वल ट्रीटमेंट जो है वो प्रोवाइड करेंगे। ये कोर कंसेप्ट है संविधान का, ये कोर है, ये मूल है संविधान का। आइए देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ प्रोविजन आर्टिकल। सबसे पहले देखेंगे आर्टिकल 14। आर्टिकल 14 गारंटी देता है equality before the law. It means ये इक्वल प्रोटेक्शन देता है, क्लियर है, of the law to every person within the Indian territory. मतलब हर एक व्यक्ति जो है, ठीक है, उसको समान रूप से कानून का अधिकार है, उससे ना तो किसी जाति या किसी भी आधार पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, जो कि आर्टिकल 15 कहता है। आर्टिकल 15 में जो स्टेट है वो प्रोहिबिट करता है discriminating against any citizen on the ground of religion, धर्म के नाम पे, रेस, नस्ल के नाम से, कास्ट, जाति के आधार पे, ठीक है, सेक्स, जेंडर जो है आपका, अ, लिंग के आधार पे, प्लेस ऑफ बर्थ, ठीक है, जन्म स्थान के आधार पे, या एनी कॉम्बिनेशन देयर ऑफ, इनमें से किसी कॉम्बिनेशन के आधार पे कोई भी, कोई भी स्टेट जो है, क्लियर है, वो किसी भी व्यक्ति के खिलाफ में इस आधार पे अगर कहीं, कहीं पे डिस्क्रिमिनेशन होगा उसको प्रोहिबिट करता है। इसका मतलब समान अधिकार की बात करता है। नेक्स्ट है आर्टिकल 16। आर्टिकल 16 जो है वो एक ensure equality of opportunity in matter of employment. For example, मुझे जॉब चाहिए, तो मुझे जॉब चाहिए तो कोई भी, अगर मैं कैपेबल हूं, मेरे पास में जॉब की एलिजिबिलिटी है, तो कोई भी इंस्टीट्यूशन मुझे मेरी जाति, मेरे धर्म, ठीक है, मेरे लिंग और जन्म स्थान के आधार पे कभी भी डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकता है। क्लियर? जी हाँ। तो यहां पे एक इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, under the state preventing discrimination based solely on the religion. Clear है? और धर्म के नाम पर डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल नहीं हो सकता है। नेक्स्ट आप देखेंगे आर्टिकल 17। आर्टिकल 17 एबॉलिश करता है, abolishes the religious concept of untouchability. आपने देखा होगा खासकर हिंदू रिलीजन में अनटचेबिलिटी बहुत बड़े लेवल पे है, ठीक है। तो अगर अनटचेबिलिटी होता है तो वहां दो चीजों का उल्लंघन होगा, एक सिविल राइट का और दूसरा जो आपका शेड्यूल ट्राइब और शेड्यूल कास्ट के अधिकार है उनका। इसलिए अगर आप देखेंगे तो legislation like the protection of civil right act 1955, schedule caste and schedule tribe prevention and atrocity act 1989, इन सभी के आधार पे इनके साथ में अगर ये देखेंगे इनको, अ, इनको पावर यहां से मिलती है, क्योंकि आर्टिकल 17 कहता है कि religious abolishes the religious concept of untouchability.
ठीक है, कोई भी रिलीजियस कंसेप्ट होगा अगर वो अनटचेबिलिटी है, उसमें छुआछूत के आधार पर भेदभाव है, तो वह जायज नहीं है और उसको लेकर दो कानूनों को पावर भी मिलती है। यहीं से एक article, sorry, protection of the civil right act 1955 और शेड्यूल एस सी एस टी जो एक्ट है उसको आम भाषा में नॉर्मल हम एस सी एस टी एक्ट के नाम से जानते हैं। तो ये जो चार चीजें हुई, ये एक स्टार्टिंग में कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स की कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स है जो बताते हैं कि कैसे इंडिया में कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कहीं ना कहीं सेक्युलरिटी या इंडियन सेक्युलरिटी कैसे मैनेज की जाती है, कैसे मैनेज तो नहीं कह सकते, सॉरी फॉर दैट, ठीक है, अपहोल्ड करती है उसके बारे में है। अब इसी में थोड़ा आगे चलते हैं क्योंकि आज बहुत सारे आर्टिकल में कई चीज़ों को कई अलग-अलग पॉइंट में बताऊंगा तो कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि मैं बार-बार क्लियर करता रहूंगा। जैसे अभी तो हमने कुछ की पॉइंट देखे ताकि हमें एक आइडिया लग सके। अब नेक्स्ट देखेंगे the concept of freedom of religion, ठीक है, जो धर्म की स्वतंत्रता है हमारे Indian Constitution में, उसमें सबसे पहले एक है इंडिविजुअल राइट, दूसरा है कम्युनिटी राइट्स। समझ रहे हैं आप? अगर मैं इंडिविजुअल राइट्स की बात करूं, अगर मैं व्यक्ति विशेष के अधिकार की बात करूं, और अगर मैं कम्युनिटी राइट्स मतलब ग्रुप समूह की बात करूं, तो उसको लेकर कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं हमारे यहाँ पे, क्लियर है? और कहीं ना कहीं ये इंश्योर करते हैं एक इंडिविजुअल के फ्रीडम ऑफ रिलीजन को और एक कम्युनिटी के फ्रीडम, फ्रीडम ऑफ रिलीजन को। मतलब मैं Deepak Kumar Singh हिंदू हूं तो मेरा खुद का इंडिविजुअल राइट्स क्या है, कौन-कौन सी आर्टिकल हमें उसमें सपोर्ट करती हैं, फ्रीडम ऑफ रिलीजन को इंश्योर करती हैं। और अगर मैं हिंदू हूं तो हिंदू कम्युनिटी के कौन-कौन से राइट्स हैं या दूसरी कम्युनिटी के कौन-कौन से राइट हैं, उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं freedom of religion based on the individual and community. सबसे पहले हम इंडिविजुअल राइट की बात करते हैं। तो इंडिविजुअल राइट्स में आर्टिकल 25(1, all persons have equal right to freedom of conscience. मतलब हम फ्रीली स्वतंत्र रूप से अपने धर्म को प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रोपगेट कर सकते हैं। ये अधिकार हमें आर्टिकल 25(1 में मिलता है। इसके अलावा आर्टिकल 27 कहता है, प्रोहिबिशन बताता है, no person shall be compelled to pay any taxes that are specifically used to promote और मेंटेन एनी पर्टिकुलर रिलीजन। अब मेरे पास कोई व्यक्ति आया, मेरे ऊपर दबाव बना रहा है कि भाई साहब you have to pay tax, आपको कर देना पड़ेगा। मैंने कहा अच्छा ठीक है, किस लिए देना पड़ेगा?
तो सर हम ना एक पर्टिकुलर कोई रिलीजियस बिल्डिंग बना रहे हैं, ठीक है, किसी भी धर्म से रिलेटेड, और आपको ये देना जरूरी है, तो मेरे ऊपर वो दबाव नहीं बना सकते इसके लिए। ये इंडिविजुअल राइट है मेरे पास में, एक व्यक्तिगत अधिकार है कि भाई अगर मेरे ऊपर कोई दबाव बनाता है इस प्रकार के टैक्स, इस प्रकार के पैसे के लिए, तो मैं उसे बिल्कुल ओपनली मना कर सकता हूं, खुल के उसका विरोध कर सकता हूं। ये आर्टिकल 27 जो है ये हमें इससे पावर देता है। नेक्स्ट आर्टिकल 28 जो कहता है कि no religious instruction shall be provided in educational institution maintained by the state unless there is consent. अब पता चला कि स्टेट में राज्य के द्वारा कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड कर दिया गया कि नहीं भाई अभी सभी लोग जो है ना, ठीक है, वो कल तिलक ही लगा के आएंगे, या सभी लोग जो है ना कल वो टोपी पहन के आएंगे, ऐसा नहीं कह सकता, इंस्टीट्यूशन नहीं कह सकता, क्योंकि भाई फिर व्यक्ति विशेष की जो परफॉर्म टू रिलीजन वो कैसे, अब मान लीजिए मैं किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन में हूँ जो मेरे धर्म के अगेंस्ट, मतलब सॉरी अगेंस्ट नहीं कह सकते, अदर है, अदर रिलीजियस इंस्टीट्यूट है, और वहां पे उन्होंने बोल दिया कि आप ये रिचुअल फॉलो करके आएंगे, बल्कि वो मेरे लिए सही नहीं है क्योंकि मैं जिस रिलीजन से बिलोंग करता हूं उसमें तो नहीं होता है। तो इस तरीके से मेरे अधिकार को सुरक्षित, सुरक्षा मिलती है एजुकेशनल कंटेक्स्ट में आर्टिकल 28 के तहत। तो ये आर्टिकल 25 1, आर्टिकल 27 और आर्टिकल 28, ये freedom of religion individual rights के बेसिस पे आपको देखने को मिलेगा। Individual rights related to freedom of religion. I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये तो इंडिविजुअल के राइट हुए, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको अभी के अभी आपको पिछली स्लाइड पे ही बताया, individual right, freedom of religion. और अब, अब हम बात करेंगे कम्युनिटी राइट्स, कम्युनिटी को किस प्रकार से राइट्स यहाँ पे दिए गए हैं। आइए बात करते हैं कम्युनिटी राइट्स की। तो बच्चों अगर कम्युनिटी राइट्स पे हम लोग चर्चा करें तो आर्टिकल 26 क्या कहता है? कहता है right of religious group, every religious denominations और any section thereof has the right to manage its own religious affair. ठीक है, मतलब बोला जाता है कि जो भी रिलीजियस डिनोमिनेशन है, ठीक है, क्लियर है, कोई भी रिलीजियस अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि साबरीमाला टेम्पल का जो entry case serve as the notable example related to this article. अब यहाँ पे जो रिलीजियस डिनोमिनेशन था या any section thereof has the right to manage its own religious affair, clear है, वो उसको मैनेज कर सकते हैं, वो अलग बात है, ह्यूमैनिटी के ग्राउंड पे आगे कंसेप्ट आएगा। Next article 29, cultural rights. Any section of the citizens has the right to conserve its distinct language, script, culture, which may include religious element. अब मेरा कोई कल्चर है, त्यौहार मान लो मनाते हैं, ठीक है, तो उस त्यौहार को मनाने का अधिकार जो है वो मुझे आर्टिकल 29 के तहत मिलेगा।
ये मेरा कल्चरल राइट है और हम सभी लोग इसको धूमधाम से मनाएंगे। दिवाली पे दीपक जलाते हैं तो जलाएंगे, और ये जो कम्युनिटी का अधिकार है और उसको संविधान की तरफ से भी सुरक्षा मिल रखी है आर्टिकल 29 में। तो एक पॉइंट तो हमें यहां देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं आर्टिकल 30 की, ठीक है। आर्टिकल 30 जो है, 30 जो अनुच्छेद है, वो माइनॉरिटी राइट्स की बात करता है। माइनॉरिटी भी तो कम्युनिटी हुई, ग्रुप ही हुआ। तो all minorities whether based on the religion और लैंग्वेज, चाहे वो धर्म के आधार पे हो, चाहे वो भाषा के आधार पे हो, उनको अधिकार दिया जाता है कि स्टैब्लिश कर सकते हैं, एडमिनिस्टर कर सकते हैं एजुकेशन इंस्टीट्यूशनल को अपने चॉइस के। अब मान लीजिए कोई माइनॉरिटी ग्रुप है, मान लीजिए कोई माइनॉरिटी ग्रुप ए है, तो अपने हिसाब से अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को क्या कर सकता है, स्टैब्लिश कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो मानता है कि मेरा जो एक शिक्षण संस्थान है वो हमारे कल्चरल राइट्स को, हमारे कल्चर को परफॉर्म करने में, लोगों को सिखाने में हेल्प करता है। ठीक है, अलग बात है। वो अपने आप, आप अपने रिलीजियस, मतलब सॉरी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन कह रहा हूँ, मतलब वो अपने हिसाब से इंस्टीट्यूशन वगैरह स्टैब्लिश कर सकते हैं और उनको एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं, उस पर उसको मतलब उसके कार्यभार को भी देख सकते हैं। वो माइनॉरिटी को अधिकार दिया गया है ताकि इनके जो कल्चर हैं उनके कल्चर राइट्स जो है मेंटेन रहे। ये आर्टिकल 30 के तहत है, ठीक है। तो ये देखिए आर्टिकल 26 right of religious groups, article 29 cultural rights, article 30 minority rights. ये तीन ऐसे अधिकार हैं जो हमें कम्युनिटी राइट्स के बारे में बताते हैं। क्लियर है? तो ये तो था कि रिलीजन, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, लेकिन साथ ही साथ रिलीजियस फ्रीडम पे हमारे संविधान में कुछ रेस्ट्रिक्शंस भी हैं। लो भाई साहब, ये पता चला आपको इंडियन इंडियन secularism क्या है? भाई जब तक सब सही चलेगा तब तक सब सही है, और अगर क्योंकि इंडिया जो है वो एक डाइवर्स कल्चर है बच्चों, आप सभी भी जानते हैं। तो आप मुझे खुद ही बताइए कि जो इतना डाइवर्स कल्चर कंट्री है वहां पे हम secularism पूरी तरीके से वेस्टर्न एस्पेक्ट में कैसे लागू कर सकते हैं? तब तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। आज देखो ना, आज फ्रांस को कहीं ना कहीं उसी लेवल पे देखिए, फ्रांस में प्रॉब्लम्स भी तो देखने को मिल रही है, क्योंकि धीरे धीरे फ्रांस में भी डाइवर्सिटी बढ़ी, माइग्रेशन बढ़ा, अब चीजें बदल रही हैं, तो आपके ओल्ड एज ट्रेडिशन काम थोड़ी ना आने वाले हैं। इसके ऊपर मैं कोई डिटेल वीडियो लेकर आऊंगा, आपको बताऊंगा पूरा बेसिस से कि आखिर है क्या। लेकिन आगे बात करते हैं restriction on religious freedom, article 25(1)(2), ठीक है, क्या कहता है? सबसे पहली बात कहता है भाई साहब स्टेट इंटरवेंशन।
कहता है कि जो राज्य है ना, स्टेट कैन इनैक्ट लॉ, वो एक लॉ को इनैक्ट कर सकता है for social welfare and reform and regulate. Clear है, रिफॉर्म के लिए और रेगुलेट के लिए और रेस्ट्रिक्ट और रेस्ट्रिक्ट करने के लिए any secular activity associated with religious practice. Clear है। अब मान लीजिए कि एक सेकुलर मतलब एक रिलीजियस एक्टिविटी थी, ठीक है, वो रिलीजियस एक्टिविटी जो थी, क्लियर, रिलीजियस मतलब रिलीजियस प्रैक्टिस थी, ठीक है, जिसमें तीन तलाक, ट्रिपल तलाक था इस्लाम में। कि अगर आप देखेंगे तो इस्लाम में तलाक के इद्दत, तलाक बिद्दत वगैरह आपने अगर देखा होगा, इसके ऊपर ना मेरी वीडियो पड़ी हुई है तो आप देख सकते हैं, मैंने डिटेल में कवर कर रखा है। तो ये तीन तलाक का जो कंसेप्ट है बच्चों, इस कंसेप्ट, कंसेप्ट में अगर आप देखेंगे तो अगर पति नाराज हुआ तो तीन तलाक, तलाक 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 तीन बार बोला, तलाक हो गया। क्योंकि इस्लाम में मैरिज जो है कॉन्ट्रैक्ट बेस है। तो इस आधार पे क्या होता था कि जो उस पर्टिकुलर रिलीजन की जो फीमेल एक जेंडर था, एक जो क्लास था, एक बहुत बड़ी संख्या थी, कम्युनिटी थी, उसका कहीं ना कहीं उसके अधिकार का वायलेशन हो रहा था, ठीक है, क्योंकि उसको केवल किसी छोटी सी बात पे, इन बातों पे उसे बस तीन बार तलाक बोलने पे ही उसको बेदखल कर दिया जाता था। क्लियर, उस परिवार से, उस जगह से, उसकी संपत्ति से, उसके अधिकार पूरी तरीके से क्या होते थे, नुकसान, मतलब उनके अधिकारों का एक हिसाब से शोषण होता था। तो फिर यहाँ पे स्टेट का इंटरवेंशन आया। स्टेट कहती है कि स्टेट कोई भी लॉ को बना सकती है अगर वो सोशल वेलफेयर के लिए है, रिफॉर्म के लिए है, रेगुलेट और रिस्ट्रिक्ट के लिए है, ठीक है, क्लियर है, किसी रिलीजियस प्रैक्टिस से रिलेटेड। तो तीन तलाक यहाँ पे आपको एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। इसमें जजमेंट दिया गया है significant, significant instance where the state intervened in religious practice for social reform. समाज सुधार के लिए स्टेट ने रिलीजियस प्रैक्टिस में क्या किया, इंटरवेन किया। आर्टिकल 29 का 2 एक बार देखेंगे। अब देखो 29 क्या कहता है, एक बार ध्यान दे लेना फिर से। देखो cultural rights, any section of citizen has the right to conserve its distinct language, script, culture which include religion, religious elements, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कहता है कि despite of the right of minority to establish and administer educational institution, वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश कर सकते हैं। These institutions specially if the government aided, ये ऐसे इंस्टीट्यूशन है और खासकर अगर वो सरकार के द्वारा सहायता प्राप्त हैं, तो they can not deny admission to any citizen solely on the basis of religion. अब वो धर्म के आधार पे किसी और स्टूडेंट का एडमिशन लेने से रोक, मतलब मना नहीं कर सकते।
समझ रहे हैं आप? तो एक तरफ सरकार ने बोला आप अपने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन लाइए, अपने कल्चरल राइट्स को लेकर चलिए, आपको पूरी हमारी तरफ से जो है सहायता प्राप्त है, लेकिन अगर आपने उस एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में किसी दूसरे रिलीजन के बच्चे को एडमिशन लेने से मना किया, उसे शामिल करने से मना किया, तो वहां पे ये रेस्ट्रिक्शन जो है, ये आपके जो मतलब एक्ट है, ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और इस हिसाब से आपके ऊपर बैन लगाया जा सकता है। आर्टिकल 29(2 है और उसके अधिकार को कहीं ना कहीं उसके अधिकारों की रक्षा सरकार के द्वारा की जाएगी। तो <laughs> इतना यूनिक रिलेशन बन चुका है अभी तक इन आर्टिकल्स में कि एक तरफ इंडिविजुअल कम्युनिटी राइट्स है, एक तरफ अगर पब्लिक ग्राउंड पे है, पब्लिक वेलफेयर, सोशल वेलफेयर है, रिफॉर्म है, रेगुलेट रेस्ट्रिक्ट है, तो अगर आप देखेंगे तो वहां पे स-, जो क-, बदलाव हैं जो प-, कोर्ट के द्वारा भी हैं, उनको शक्ति मिलती है कॉन्स्टिट्यूशन से, हमारे सम-, हमारे संविधान से, कि वो कहीं ना कहीं रिलीजियस फ्रीडम को रेस्ट्रिक्ट कर सकती है on the social cause, public ground कर सकती है पब्लिक वेलफेयर के लिए, क्योंकि सरकार के लिए वेलफेयर और ह्यूमैनिटी का कंसेप्ट बड़ा है इन चीजों से। तो अभी आपको समझ में आ रहा होगा। अब अगर गवर्नमेंट के द्वारा इनको रेस्ट्रिक्ट किया गया तो इसका इम्प्लीकेशन, प्रभाव क्या देखने को मिलता है, इसके दो पॉइंट में बहुत ही लाजवाब आपको बताऊंगा। सबसे पहला पॉइंट आपको दिखेगा balance between state and religion. अभी जो प्रोविजंस हैं they illustrate a balance in the Indian constitution. ये भारतीय संविधान में एक बैलेंस की बात करते हैं, where the state remains secular, जहां पे स्टेट जो राज्य है वो सेकुलर है, येट ठीक है reserve the right to regulate religious activities for the common good. और वहीं पे उसके पास अधिकार है कि अगर भाई कॉमन गुड की बात आई है, सबकी भलाई की बात आई है, तो वह क्या कर सकता है, रिलीजियस एक्टिविटी को रेगुलेट कर सकता है। तो मुझे बताइए कि ये आपको बैलेंस नहीं दिख रहा है? एक तरफ आपको वो फ्रीडम देगा, ठीक है, लेकिन जहां आपका फ्रीडम अच्छे से जाएगा, अच्छे से जाएगा, सब बढ़िया, सब बढ़िया, सब बढ़िया, लेकिन जहां आपका फ्रीडम क्या करेगा, इंटरफेयर करेगा, जहां आपका फ्रीडम कॉमन गुड के अगेंस्ट होगा, वहीं पे गवर्नमेंट आएगी, क्लियर है, और इंटरफेयर करेगी और ऐसे रूल्स और रेगुलेशन बना देगी ताकि ये फिर से सीधी लाइन में चलता रहे, मतलब यहाँ पे बैलेंस क्रिएट रहे। ठीक है, इसी का एग्जाम्पल मैंने ट्रिपल तलाक आपको बताया था अभी। ठीक है, आगे देखेंगे एडॉप्टेशन टू मॉडर्न सोसाइटी। अब such regulations are intended to ensure that religious practice are consistent with the evolving demands and modern values of, uh, sorry, and, uh, values of modern society. जैसे फॉर एग्जांपल आज आधुनिकतावाद में, आधुनिकीकरण में आज समाज आगे की ओर बढ़ रहा है, तो क्या लोगों की सोच भी बढ़ रही है, विकसित हो रही है, अलग हो रही है, लोगों की मांग अलग हो रही है। आज इस सोसाइटी में बहुत से ऐसी रिलीजियस प्रैक्टिस जो पहले थी, आज जिनको सही नहीं माना जाता है। फॉर एग्जाम्पल ट्रिपल तलाक हुआ, ठीक है, तो इस आधार पे आप गवर्नमेंट जो है, ठीक है, तो वो क्या करती है कि भाई उसमें अगर आप देखेंगे तो ऐसे रेगुलेशंस को पास करके जो कॉमन गुड के हैं, कहीं ना कहीं सरकार एक मॉडर्न सोसाइटी की वैल्यू को कैरी कर रही है। एक आधुनिक समाज जहां पे सबके अधिकार होंगे, ठीक है, और यही सोशल वेलफेयर करते हुए, इक्वलिटी देते हुए एक हिसाब से सरकार जो है मॉडर्न सोसाइटी की वैल्यू को कैरी कर रही है, ठीक है, उसको स्टैब्लिश कर रही है। इट मीन्स जो रेस्ट्रिक्शन है it establish the value of modern society. I hope you are getting the point. समझ रहे हैं आप जी? और बदलते समाज में अधिकार तो सबके लिए क्या है, जरूरी है और आवश्यक माना गया है। तो मुझे लगता है कि ये एस्पेक्ट अभी हम लोगों का क्लियर हो गया है कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे फ्रीडम ऑफ रिलीजन, इंडिविजुअल और कम्युनिटी क्या है, फिर रेस्ट्रिक्शन किस आधार पे हो सकता है, जो कि हमने यहाँ पे डिस्कस किया आर्टिकल 25 1 2 और आर्टिकल 29 2, ठीक है। उसके बाद फिर हम देखेंगे आगे इम्प्लीकेशन देखा, उसका प्रभाव क्या है। प्रभाव दो लेवल पे हमने देखा, अगर कॉमन गुड के लिए तो गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्ट करेगी, ठीक है, हाँ, ताकि कॉमन गुड को अचीव किया जा सके, और दूसरा मॉडर्न सोसाइटी की वैल्यूज को अचीव करने के लिए भी रेस्ट्रिक्शन क्या है, जरूरी देखने को मिलता है। इसीलिए तो कहते हैं हम जीवित हैं। यूना रोमा मिस्र सब मिट गए जहां से, बाकी मगर है अब तक नामो निशा हमारा। कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी, सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहां हमारा। जी हाँ, एक लंबे समय से लोग हमारे दुश्मन रहे हैं, फिर भी हमारा कुछ नहीं हुआ, लेकिन यूना रोमा मिस्र सब मिट गए जहां से, क्योंकि हम इन चीजों को बात करते हैं। जहां पे दूसरे जो सभ्यताएं थी वह दूसरे सभ्यता के पतन के पीछे भगी और उनका पतन हो गया, वहीं पे हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करते हैं, हम सबका साथ सबका विकास सर्वोदय की बात करते हैं, हम एक यूनिटी की बात करते हैं, हम पूरे इंटरनेशनल पूरे मतलब राष्ट्र अंतरराष्ट्रीय स्तर पे सबको एक मानने की बात करते हैं। हमारे लिए कोई भी हमसे अलग नहीं है, हम सभी की रिस्पेक्ट करते हैं, सभी के धर्म की रिस्पेक्ट करते हैं। और इसी को लेकर हम जब ह्यूमैनिटी पे आते हैं तो हम कॉमन गुड को अचीव करने के लिए हम फ्रीडम ऑफ रिलीजन को रेस्ट्रिक्ट भी करते हैं।
हम इक्वालिटी को, सोशल वेलफेयर और इक्वालिटी को अचीव करने के लिए मॉडर्न सोसाइटी की वैल्यूज को, जो इक्वालिटी है और सोशल वेलफेयर है, इसको अचीव करने के लिए हम रेस्ट्रिक्ट करते हैं। और इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो इंडियन secularism धीरे धीरे आपको मोल्ड होते हुए, एक सांचे में ढलते हुए दिख रहा होगा किस प्रकार से इसका निर्माण होता है। इसीलिए तो कहते हैं जब तक भारतीय संविधान को ना पढ़ें आप, उसके अनुच्छेदों को ना पढ़ें, आर्टिकल्स को ना पढ़ें, तब तक बहुत ही मुश्किल हो जाता है ये समझ पाना कि हमारे यहाँ पे जो secularism है वो किस प्रकार से। ठीक है, आई होप यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे थोड़ा सा और डीप डेप्थ में जाके बात करेंगे कि कौन से आर्टिकल्स जो रिलीजियस न्यूट्रलिटी को, ठीक है, क्या करते हैं, इंश्योर करते हैं। तो हम एक रिलीजियस न्यूट्रलिटी पढ़ेंगे, फिर हम स्टेट का एक्टिव इन्वॉल्वमेंट कहाँ पे किस आर्टिकल के थ्रू पहले वो देखेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं कि एक तरफ रिलीजियस मतलब स्टेट कहाँ पे रिलीजियस न्यूट्रल है। सबसे पहले आर्टिकल 14, अनुच्छेद 14 कहता है, वही जो मैंने अभी आपको बताया, equality before law, guarantee equality to all citizen, reinforcing the principle of non preferential treatment by the state. राज्य किसी भी व्यक्ति को, क्योंकि अभी तक हमने वहां पे अधिकार के रूप में देखा, अब यहाँ पे देखा देख स्टेट कैसे न्यूट्रल है। राज्य किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म के आधार पे प्रेफरेंस नहीं दे सकता है। राज्य के लिए सभी धर्म क्या होंगे, एक समान होंगे, equality before law. Next article 15 और 16 नॉन डिस्क्रिमिनेशन, मतलब this article specifically prohibit discrimination on the basis of religion. राज्य नहीं कर सकता है धर्म के आधार पर किसी के साथ discrimination, including the access to public places. Clear है? Article 15 and employment opportunity, article 16। ठीक है, तो एक हिसाब से नॉन डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है कि भैया आप न पब्लिक प्लेसेस और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो है इसमें आप धर्म के आधार पर कहीं भी कोई भी किसी भी तरीके से आप भेदभाव नहीं कर सकते हैं। अगर जुलूस निकलेगा तो सबको अधिकार है, ये नहीं कि आपने एक धर्म को जुलूस निकालने का अधिकार दिया और दूसरे धर्म को नहीं दिया। और जब भी जुलूस निकलेगा डीएम साहब वो फोर्स साथ में होगी उनकी सुरक्षा के लिए। ऐसा नहीं है कि आप किसी भी एम्प्लॉयमेंट को सरकारी ऑफिस में निकालते हो और उसमें लिख देते हो इस धर्म के लोग ही चाहिए, ऐसा नहीं कर सकते। सभी को इक्वल एक मतलब इक्वलिटी चाहिए, ठीक है, और डिस्क्रिमिनेशन को प्रोहिबिट किया जाएगा on the basis of religion. Article 15 16 यही इंश्योर करते हैं। इससे पता चलता है कि कैसे हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा स्टेट जो है वो रिलीजियसली न्यूट्रल है, रिलीजियस न्यूट्रलिटी उसमें। नेक्स्ट आर्टिकल 27, नो रिलीजियस टैक्स, ठीक है, ये इंश्योर करता है कि किसी भी व्यक्ति को किसी भी धर्म से जुड़ी किसी बिल्डिंग के निर्माण के लिए या उससे धर्म से जुड़े किसी एक्टिविटी के लिए उसके ऊपर दबाव ना बनाया जा सके टैक्स लेने का या उससे पैसे लेने का। ये आर्टिकल 27 के तहत अगर आप देखेंगे तो नो रिलीजियस टैक्स का एक पॉइंट देखने को मिलता है। इवन राज्य भी नहीं कर सकता है, ठीक है जी हाँ। आर्टिकल 28 जो है ये भी एक रिलीजियस न्यूट्रलिटी की बात करता है, सेकुलर एजुकेशन, ठीक है। अब जो religious instructions in state funded education institution, ठीक है, जब तक कि कंसेंट ना हो, जब तक अगर परमिशन लिया तो आप कुछ कर सकते हैं, अगर परमिशन नहीं है तो आपको एक सेकुलर एनवायरनमेंट पब्लिक एजुकेशन में बना के रखना है। आप वहाँ पे कुछ भी ऐसी शिक्षा नहीं देंगे, कुछ भी ऐसा नहीं पढ़ाएँगे जो धर्म उसके खिलाफ हो, ठीक है। तो ये एक पॉइंट हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। या किसी धर्म के बारे में नहीं पढ़ाएँगे, ना तो किसी दूसरे धर्म के खिलाफ पढ़ाएँगे। इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो एक न्यूट्रलिटी हमें यहाँ पे शो होती है, ठीक है जी हाँ। इसलिए अगर आप देखेंगे तो एनसीईआरटी के ऊपर भी क्वेश्चन उठा था, ठीक है, उसके ऊपर आप ये आगे चर्चा करते हैं। आर्टिकल 29 30, 29 और 30, 29 और 30 क्या कहता है? राइट्स ऑफ माइनॉरिटी। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो grant linguistic and religious minorities, ठीक है, the right to establish administer educational institution, neutral है। आप एजुकेशन इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश करिए, चाहे आप लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी हो चाहे आप रिलीजियस माइनॉरिटी हो, ठीक है। यहाँ पे स्टेट्स का न्यूट्रल, आपको neutral stance toward the different religious group देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं कि स्टेट कहेगा कि इस धर्म के लोग ही कर सकते, ये नहीं कर सकते, ऐसा नहीं। स्टेट यहाँ पे क्या रहेगा, न्यूट्रल रहेगा, गवर्नमेंट यहाँ पे न्यूट्रल रहेगी, वो इंटरफेरेंस इस बेसिस पे नहीं करेगी कि इसी धर्म के लोगों का बनना चाहिए, इस धर्म का नहीं बनना चाहिए, ठीक है, समझ में आया। Next, implications of this provisions. अब इस सभी प्रोविजन का आर्टिकल 29, 30 और जो हमने देखा 14, 15, 16, 27, 28, 29, 30, ये सभी क्या बताते हैं कि स्टेट का इक्विडिस्टेंस बनाता है, बताता है। ये बताता है कि स्टेट किस प्रकार से religion A, religion B, religion C, religion D सबसे एक इक्वल डिस्टेंस मेंटेन करके रखा हुआ है।
क्लियर है? हाँ। ना तो वह neither favouring not discriminating against any. अब अगर स्टेट कहता है कि नहीं भाई साहब इनमें से सारे अधिकार आपको मिलेंगे तो भी गलत है, और अगर स्टेट कहता है कि सब करो बस इसको नहीं मिलेंगे तो भी गलत है। ना तो स्टेट फेवर करेगा और ना तो स्टेट डिस्क्रिमिनेट करेगा। <clears throat> अब अगर मान लीजिए कि क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है कि what is secularism in India, discuss the religious neutrality in India, clear है, या स्टेट इक्विडिस्टेंस, ठीक है, फ्रॉम द रिलीजन, तो ऐसा कुछ करके अगर क्वेश्चन फ्रेम होके आता है तो मुझे लगता है कि आप अच्छे से इन आर्टिकल्स की एग्जांपल मतलब इलेबरेट करते हुए एक दो एग्जांपल देते हुए एक परफेक्ट आंसर लिख पाएंगे आपके indian society के सेक्शन में। ठीक है, आई होप आपसे हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। दूसरा आप देखेंगे secular framework, they form the, अगर आप देखेंगे एक तो स्टेट इक्विडिस्टेंस मिलेगा, ये तो ए पॉइंट लिख लो, ये तो बी लिख लो, एक सेकुलर फ्रेमवर्क तैयार होगा। मतलब ये एक ऐसा ब्रेड बेड रॉक तैयार करेगा इंडिया के सेकुलर फ्रेमवर्क का, that ensure the religious neutrality is woven into the fabric of governance and societal interaction. इससे हमें पता चलेगा किस प्रकार से हमारे गवर्नेंस में, हमारे शासन में, हमारे सोशल इंटरेक्शन में, ठीक है, जहां पे स्टेट इंटरेक्ट करता है from the with the different religious group, ठीक है, वहां पे वो किस प्रकार से एक secularism को या सेकुलर फ्रेमवर्क को क्या करता है, मेंटेन करता है। ठीक है, तो न्यूट्रलिटी जो है इसमें दो है, एक तो स्टेट का इक्विडिस्टेंस और दूसरा अगर आप देखेंगे तो ये सेकुलर फ्रेमवर्क को भी रिफ्लेक्ट करता है। इस हिसाब से अगर कभी क्वेश्चन आपका स्टेट इक्विडिस्टेंस पे आ गया या सेकुलर फ्रेमवर्क पे आ गया secularism को लेकर, तो आप इन आर्टिकल्स का यूज करते हुए आप एक परफेक्ट आंसर लिख सकते हो। इंप्लीकेशन से क्वेश्चन बनाए जाते हैं, मैक्सिमम क्वेश्चन इंप्लीकेशन से ही होते हैं, ताकि आपको बाकी जो पॉइंट है उसकी एलेबोरेट करिए। ठीक है, एक क्वेश्चन इंट्रोडक्शन से अच्छा कंक्लूजन से बनता है, और ये इम्प्लीकेशन जो है उसी कंक्लूसिव स्टेटमेंट को एक्सप्लेन कर रहा है यहाँ पे। I hope you are getting my point. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे आ गया, वहां पर स्टेट न्यूट्रल है, लेकिन कुछ जगहों पे स्टेट आता है एक्टिवली इन्वॉल्वमेंट होके, मतलब वो कौन से ग्राउंड है, ठीक है। और इस हिसाब से आप देखोगे इंडिया में दोनों चीजें दिख जाएंगी, एक न्यूट्रल भी दिखेगा लेकिन कभी-कभी स्टेट इन्वॉल्वमेंट भी हो जाएगा। मतलब कौन से ग्राउंड हैं जहां पे स्टेट जो है वो कहीं ना कहीं स्टेट की इन्वॉल्वमेंट बढ़ेगी, स्टेट एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगा। तो सबसे पहले है equality with in Hindu religion, ठीक है, article 17 25 2B। This article address equality within the Hindu religion.
ठीक है, जैसे आर्टिकल 17 जो है वो अनटचेबिलिटी को खत्म करता है। हिंदू धर्म में अगर आप देखेंगे तो अगर अब मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल ही बताऊं तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, लेकिन शूद्र क्लास में भी बहुत डाउनवर्ड आ गए और गुप्ता पीरियड के टाइम से बहुत ज़्यादा हुआ। यहाँ पे एक अनटचेबल क्लास आ गया, गुप्ता पीरियड में ये अनटचेबल आया था, चांडाल वगैरह आपने नाम सुना होगा। बाद में क्या हुआ कि लंबे समय तक सोसाइटी में धीरे धीरे शूद्र के साथ भी अनटचेबिलिटी बढ़ गई, तो शूद्र के साथ में डिस्क्रिमिनेशन होना, अनटचेबल के साथ तो होना ही था। इन सबको देखते हुए आर्टिकल 17 कहता नहीं, आपका रिलीजन है दैट्स गुड, आप अपने रिलीजन को परफॉर्म करिए दैट्स गुड, लेकिन अगर आप रिलीजियस परफॉर्मेंस के बीच में इसका इसका बहाना लेते हुए अगर आपने अनटचेबिलिटी मतलब को प्रमोट किया, किसी भी व्यक्ति के साथ में आपने कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन किया, तो स्टेट शांत नहीं बैठेगा, फिर हम आएंगे आपके साथ। क्लियर है? तो एक पॉइंट हमें यहाँ पे ये देखने को मिलता है। I hope you are getting the point, समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे आर्टिकल 48। अच्छा रुको, आर्टिकल 25 टू बी बचा हुआ। Article 25 two B allowing the state to make law and social welfare reform even they pertain to Hindu religious practice. चाहे वो प्रैक्टिस में हो, अगर सोशल वेलफेयर की बात आएगी, रिफॉर्म की बात आएगी, तो सरकार कानून बनाने का अधिकार है 25 टू बी। इस आधार पे अगर आप देखेंगे तो भाई आप प्रैक्टिस करो, स्टेट न्यूट्रल है, लेकिन जहां आपकी प्रैक्टिस ने डिस्क्रिमिनेशन किया स्टेट इंटर हो जाएगा। क्लियर है? और इस तरीके से पता चलता है कॉन्स्टिट्यूशन बोल रहा है हमारा वचन ही है हमारा शासन। <laughs> समझ रहे हो, कोई चीज नहीं है, सब कुछ सारे अधिकार दिए गए हैं और सब कुछ अच्छा है, लेकिन अगर आपने कुछ भी ऐसा किया जिसमें डिस्क्रिमिनेशन आ गया, जिसमें आपके रिलीजियस प्रैक्टिस के द्वारा किसी के अधिकारों का हनन हो रहा है, तो संविधान पीछे नहीं हटेगा। संविधान कहेगा अधिकार सबसे पहले, बाकी सब बाद में। ठीक है, आर्टिकल 48 काउ स्लॉटर आपने देखा होगा। अब देखेंगे काउ जो है वो सेक्रेड है हिंदुइज्म में। अब गौ हत्या लगातार बहुत लंबे समय से बढ़ रही थी, कानून आया, ठीक है, और इसलिए लाया गया क्योंकि स्टेट ने इसलिए इसमें इन्वॉल्व किया कि पर्टिकुलर किसी इंसिडेंट के द्वारा किसी पर्टिकुलर धर्म के लोगों की अगर भावनाओं को ठेस पहुंच रहा है तो यार हमें बैलेंस तो बनाना पड़ेगा। मतलब रुकिए, मैं थोड़ा सा आपको ना एक ग्राफ बना के बताता हूँ, ठीक है। जैसे मान लीजिए मान लीजिए कि ये जो है ये एक लेबल है, लेबल दे दिया गया है, ये रिलीजन ए है, ये रिलीजन बी है, ये रिलीजन सी है और ये रिलीजन डी है, ठीक है। ए बी सी डी चार रिलीजन है। यहाँ पे स्टेट है, स्टेट की नज़र में सभी क्या होने चाहिए, इक्वल होना चाहिए, और स्टेट इनसे दूर रहेगा, सभी से कहेगा भाई खेलो कूदो खाओ पियो मौज करो, टेंशन नॉट। लेकिन जहां किसी स्टेट ने, किसी रिलीजन ने अपने रिलीजियस प्रैक्टिस के द्वारा अपने आप को बाकियों से ऊपर दिखाना चाहा, भेदभाव करना चाहा, तो सरकार आ जाएगी। और अगर इस रिलीजन ने इस रिलीजन के स्टेटस को नीचे करना चाहा तो सरकार आ जाएगी। और अगर इस रिलीजन के अंतर्गत ही कोई डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है तो गवर्नमेंट आ जाएगी। इसका मतलब सरकार कहेगी कि इक्वल रहिए, इक्विडिस्टेंस मेंटेन करते हैं। लेकिन आपने अपने रिलीजियस प्रैक्टिस को ऐसा प्रोपोगेट किया जिससे दूसरों के साथ गलत हो रहा है, तो सरकार कहेगी इक्वल रहिए, सब इंटरफेयर करेगी, ठीक है। अब जब देखेंगे, अगर आप देखिए तो इस्लाम धर्म में जो है मांस खाना जो है वो उनका खुद का एक कल्चरल प्रैक्टिस है, मतलब है, मतलब अगर आप देखेंगे बहुत ही अच्छे से तो दावत वगैरह भी रहती है उसमें, ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल तो नहीं बोल सकते। दूसरा अगर आप देखेंगे तो उसी में काउ स्लॉटर को बैन किया गया ताकि एक रिलीजन के सेंटिमेंट को नुकसान ना पहुंचे। तो सबसे बड़ी बात है कि हिंसा को रोककर नुकसान पहुंचाने से रोका गया है, तो ये सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो इसीलिए बोला जाता है कि सभी इक्विडिस्टेंस में वर्क करेंगे। अगर कहीं से भी फ्लक्चुएशन स्टार्ट हुए, ठीक है, तो वहां पे गवर्नमेंट सबको लेबल में लेके आएगी, ठीक है, ताकि किसी के अधिकारों का हनन ना हो, किसी को बहुत ज़्यादा मतलब ऐसा भी ना हो कि हमने इस व्यक्ति विशेष को बहुत ज़्यादा अधिकार दे दिए, इसके अधिकार छीन लिया, ऐसा ना हो। तो काउ स्लॉटर जो है वो यही बताता है कि भाई साहब अगर किसी धर्म के सेंटिमेंट को नुकसान पहुंचा है, ठीक है, तो उसके लिए स्टेट है, स्टेट एक्टिवली पार्टिसिपेट करेगी और आपके अधिकारों को, आपके इमोशंस, सेंटिमेंट्स को क्या करेगी, कहीं ना कहीं इंश्योर करेगी और आपको हेल्प करेगी, ठीक है, सोसाइटी में कहीं ना कहीं आपके सेंटिमेंट का कोई आ, मतलब एक्सप्लॉयटेशन ना हो, उसके लिए आपके साथ में कदम से कदम मिलाकर चलेगी। नेक्स्ट है uniform civil code. Uniform civil code में आर्टिकल 44 जो है articulate the state's ambition to implement a uniform civil code for all citizen.
ठीक है, यहाँ पे जो स्टेट का एम्बिशन है वो इम्प्लीमेंट करेगा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड अपने सभी सिटीजन के लिए, irrespective of religion, promoted equality. ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पे सिंपल सी बात है कि बोला गया है कि सभी, अब ये चल भी रहा है, अब इसके ऊपर डिटेल मेरी क्लास आएगी, आप नॉर्मल ये जान लीजिए कि स्टेट का एम्बिशन है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लाया जाए सभी सिटीजन के लिए, जहाँ पे सभी, अभी तक क्या है कि सभी को अपने अपने अधिकार अपने रिलीजियस लॉ के बेसिस पे ट्रीटमेंट मिल रहा है, वहाँ पे क्या होगा नहीं, ऑल सिटीजन एक लॉ सभी के ऊपर बराबर लागू होगा। ये नहीं कि आप अपने अपने रिलीजियस के बेसिस पे आप कहीं ना कहीं कुछ अधिकारों का उल्लंघन करो, ये ना हो पाएगा, और इससे कहीं ना कहीं इक्वलिटी को प्रमोट किया जाएगा। तो यूसीसी पे बस अगला लेक्चर उसी के ऊपर है जो नेक्स्ट मिलेगा आपको इन डिटेल डिस्कशन यूसीसी, और अभी टॉपिक में भी है, और इसके ऊपर एक आंसर राइटिंग प्रैक्टिस भी मैं आपको कराऊंगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। Regulation of secular activities, article 25 2A कहता है that grant the state constitutional permission to regulate or restrict secular activities associated with the religious practice. अब आर्टिकल 25 2A कहता है, ग्रांट करता है द स्टेट कॉन्स्टिट्यूशनल, मतलब grant the state constitutional permission to regulate और restrict secular activities associated with the religious practice. ठीक है, रिलीजियस प्रैक्टिस से जुड़े हुए किसी भी सेकुलर एक्टिविटीज को रेगुलेट रेस्ट्रिक्ट करने की उसके पास परमिशन है, जैसा कि अभी हमने आगे देखा कि ट्रिपल तलाक वाले केस में देखा। ठीक है, तो ये आपको देखेंगे कि एक कहीं ना कहीं सेकुलर एक्टिविटीज, क्योंकि अगर उल्लंघन होगा तो यहाँ पे गवर्नमेंट इंटरफेयर करेगी। अब आगे देखेंगे कुछ और आपको मैं प्रोविजन बता देता हूँ, जैसे गवर्नमेंट किस प्रकार से और हेल्प करती है। State initiative for the minority welfare. अब हमारे यहाँ पे देखें कुछ स्कीम है, नई मंजिल, नई रोशनी, मानस, हुनर हाट, उस्ताद, जियो पारसी। अब ये सब ऐसे एग्जाम्पल्स हैं, इनिशिएटिव्स हैं इंडियन स्टेट के, जो कहीं ना कहीं माइनॉरिटी के वेलफेयर के लिए, ठीक है, इस्टेब्लिश किए गए हैं। They also focusing on the aspect like education, skill development, cultural preservation of the minorities. अब हुनर हाट हमारे यहाँ लखनऊ में ही लगता है, मैं तो अभी गया भी था, ठीक है, तो उसमें अलग अलग रिलीजन के लोग जो हैं, मतलब वो अपनी चीज़ें जो हैं, खासकर माइनॉरिटी जो हैं, माइनॉरिटी जो हैं वो कहीं ना कहीं अपनी चीज़ें यहाँ पे क्या करते हैं, अपने कल्चर, अपने द्वारा बनाई गई चीज़ों का, जैसे मैंने कालीन वहाँ से परचेज की तो कालीन वगैरह लेकर आए थे लोग बेचने, तो इससे माइनॉरिटी जो है ना उनके कल्चर को भी कहीं ना कहीं एक रिस्पेक्टिव मतलब प्रिजर्वेशन मिलता है। दूसरा अगर आप देखेंगे तो स्किल डेवलपमेंट को भी बढ़ावा मिलता है। ये सारे जो हैं ये इन्हीं सबसे जुड़े हुए हैं, उनके एक मार्केट मिल जाता है जहाँ पे वो कहीं ना कहीं मार्केट में अपने गुड्स को बेच करके अपनी इकोनॉमिक जो एक कहते हैं कि स्टेटस उसको इंक्रीज करते हैं, कि मतलब इकोनॉमी बरकरार रखते हैं, दो रोटी का जुगाड़ तो हो ही जाता है, कहने का मतलब ये है। तो state initiative for the minority welfare, ये आप देखेंगे। दूसरा, nature of states interference with inter sorry interface with religion. अब जो नेचर है स्टेट का इंटरफेस विद द रिलीजन वो देख लेते हैं। Focus on the secular aspect. For example, the state involvement in religious matter predominantly target the secular feature of the religion rather than the ritualistic और प्राइवेट एस्पेक्ट। समझना, बहुत बड़ी बात मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ आपको कि द स्टेट का जो इन्वॉल्वमेंट है रिलीजियस मैटर में वो predominantly target the secular feature of religion rather than the ritualistic and private aspect. अब आप यज्ञ कर रहे हो, हवन कर रहे हो, तो आपको आगे नहीं रोकेगा, which are generally consider the part of individual private sphere, क्योंकि वो इंडिविजुअल का प्राइवेट स्फेयर है। मैं कलावा पहनूं, पहनूं, हाथ में टीका तिलक लगाऊं, जो ब्रिटिश किया करते थे वो ये नहीं करते, ये नहीं करेगा, ठीक है। तो यही है nature of state interface with the religion, ये आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। पहले फिर सुप्रीम कोर्ट पे चलेंगे। तो अगर आप देखो यहाँ पे, तो हम लोगों ने अभी जो यहाँ पे देखा कि रिलीजियस न्यूट्रलिटी आर्टिकल 14, 50, 16 और 27 और 28 देखा, 29, 30 भी देखा, इम्प्लीकेशन ऑफ दिस प्रोविजन देखा, सेकुलर फ्रेमवर्क के ऊपर बात किया। फिर हमने देखा कि किस प्रकार से एक्टिव स्टेट, स्टेट इन्वॉल्वमेंट हो सकती है, 17, 25 2 बी, 48, UCC, मतलब आर्टिकल 44, क्लियर है, और आपका 25 2 ए। और साथ ही साथ हमने देखा कि गवर्नमेंट की इनिशिएटिव कौन से और साथ साथ स्टेट के जो इंटरफेरेंस वो सेकुलरिटी अगर आप देखेंगे तो वो कहीं ना कहीं स्टेट की जो इन्वॉल्वमेंट होगी वो कहीं ना कहीं टारगेट करेगी सेकुलर फीचर ऑफ रिलीजन को, किसी व्यक्ति विशेष के प्राइवेट स्फेयर में जाके वो उसमें इंटरफेरेंस नहीं कर सकती। समझ रहे मेरी बात को? जी हाँ। चलिए, तो अभी तक तो हमने बात की कॉन्स्टिट्यूशन की। अब हम चलते हैं थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट पे कि हमारे यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में क्या स्टैंड है, क्या कदम लिए गए हैं अब तक secularism को लेकर, कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन से केस हैं, एक बार देख लेते हैं। नॉर्मल एक ओवरव्यू आपके पास रहेगा, ठीक है। सबसे पहले केशवानंद भारती केस। केशवानंद भारती केस 1973 का केस है जिसमें डिक्लेयर किया गया कि secularism declared as the basic feature of the constitution. अब आप ये सब पढ़ते तो हो कॉन्स्टिट्यूशन में, बस मैं आपको यहाँ पे ये बता रहा हूँ ताकि ये काम दो बार आपको ना पढ़ना पड़े, क्योंकि आपने कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ भी रखा है। तो मैं बस यहाँ पे कुछ केस बता दूंगा ताकि आप रिलेट करके Indian Constitution में, सॉरी indian society में एक अच्छा आंसर लिख सके। और एक बेस्ट आंसर वही होता है जिसमें कई सब्जेक्ट का मिक्स आपको देखने को मिलेगा। तो आपने अभी मैंने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी पढ़ाया था लास्ट क्लास में, ठीक है। फिर मैं आपको यहाँ पे आ गया, फिर उसके पहले मैं कास्ट पढ़ा ही चुका हूँ, ठीक है। तो आपको एक हिस्टोरिकल एस्पेक्ट मिल जाएगा, आपको ये मिल जाएगा। फिर आगे चल के मैं बात करूँगा वहाँ पे तो इकोनॉमिक एस्पेक्ट की भी बात करूँगा, ठीक है। पॉलिटिकल अब अभी आपको मैं आज डिस्कस कर ही रहा हूँ। Next S R Bommai case.
This case emphasizes uh, secularism as equal treatment of all religion. Actions undermining secularism can be deemed unconstitutional. ठीक है, जो जो चीजें secularism के खिलाफ होंगी, जो भी ऐसे एक्शंस होंगे वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल होंगे। ये एस आर बोम्मई केस में भी अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं secularism को लेकर आप, क्योंकि सेकुलर जो शब्द है secularism, ये आपको बाद में ऐड किया गया जो मिनी कॉन्स्टिट्यूशन है उसके तहत, लेकिन उसके पहले नहीं था, लेकिन वो हमारे एसेंस में था। वो आप अगर प्रैक्टिस में देखने को मिलेगा तो ये केस उसी को क्या करते हैं, एक हिसाब से स्टैब्लिश करते हैं। नेक्स्ट है रिलीजियस टॉलरेंस। अब जो tolerance does not equate to theocracy, अब इसका मतलब ये नहीं कि टॉलरेंस आ जाए मतलब आप थियोक्रेसी को बढ़ावा दो और कोई व्यक्ति जो है वो अपने धर्म और धर्म चीज़ों को और दूसरा टॉलरेंस करे, ये भी नहीं सही है, समझ ना, मतलब टॉलरेंस समझिएगा, रिलीजियस टॉलरेंस को यहाँ पे बहुत अलग लेवल पे लिया गया कि religious tolerance does not equate to theocracy. अब मैं टॉलरेटेड रहूँ और आप अपना धार्मिक कानून चलाते रहें तो ये टॉलरेंस नहीं है। टॉलरेंस में इक्वलिटी यहाँ भी होनी चाहिए, यहाँ पे इक्वलिटी कभी भी थियोक्रेसी या थियोक्रेटिक स्टेट के में रहते हुए अपने आप को, तो ये टॉलरेंस नहीं है। तो state has the right to over secular aspect of religious practice. अब मान लीजिए आपने देखा होगा शायद कि अभी बैन किया गया कि लोग रोड पे प्रेयर करते थे, नमाज करते थे और आ, मतलब दूसरे त्यौहार के दिन जो हैं, ठीक है, जैसे हिंदू धर्म में ही हनुमान जयंती हुई तो कुछ हुआ तो ऐसे चीज़ें, तो ऐसे क्या हुआ क्या पब्लिक प्लेस के ऊपर आप ये सारी चीज़ें कर रहे हो और दूसरों से आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आप टॉलरेट रहो, टॉलरेंस रखो, तो ये टॉलरेंस थियोक्रेसी के इक्वेट नहीं है। ये इंडिविजुअल का प्राइवेट स्फीयर है, आप उसको करिए, लेकिन आप पब्लिक प्लेस पे आके किसी और रिलीजन या किसी और धर्म के लोगों को उससे नुकसान हो तो ये कहीं ना कहीं बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो इसको लेकर अगर आप देखेंगे तो बहुत ही अच्छा प्रोविजन है सुप्रीम कोर्ट का कि भाई टॉलरेंस का मतलब ये नहीं होता है कि थियोक्रेसी, ठीक है, एक तरफ कोई थियोक्रेसी करता रहे और व्यक्ति वहां पे टॉलरेंस करता रहे, ये सही नहीं है। मैं किसी भी रिलीजन के एस्पेक्ट में बोल रहा हूँ। Political parties mandated secularism in political parties bearing religious agendas in election. Political party में बोला गया कि भाई साहब आप धर्मनिरपेक्ष रहेंगे और कोई भी रिलीजियस एजेंडा इलेक्शंस में प्रयोग नहीं कर सकते। उसको लेकर आगे हम लोग प्रोविजन देखने वाले हैं, जैसे अभी आगे हम देखेंगे, ठीक है, कुछ पॉइंट को एड ऑन भी करेंगे। नेक्स्ट है curriculum for school education case 2002। बोला जाता है, आपने देखा इसी समय एनसीईआरटी का यही मामला है ठीक है, मामला उठा कि बायस्ड है, रिलीजियस चीज़ें ज़्यादा पढ़ाई जा रही हैं, दिस एंड दैट। तो इसमें बोला जाता है कि secularism interpreted as equal respect for all religions in education. Particular किसी रिलीजन को आप वहां पे नहीं पढ़ाएंगे, सभी रिलीजन को बराबर वो जगह वो सम्मान मिलेगा, क्योंकि वो सबके अधिकार और डाइवर्स सोसाइटी में यार मुझे जानने का अधिकार है ना। मैं ias में हम लोग पढ़ते हैं, हम रिलीजन का एक चैप्टर ही है इंडियन कल्चर में, हमें जानना है दूसरे के धर्म को, क्योंकि भाई आप ias बन के गए, आप डीएम बन के गए, वहां पे पता चला किसी दूसरे धर्म को, आप उस धर्म के बारे में जानते नहीं तो आप डील कैसे करेंगे। इसी प्रकार से भारत में रहने वाला व्यक्ति जो इतने डाइवर्स सोसाइटी में रहेगा, अलग-अलग धर्म के लोगों के साथ रहेगा और एक ही इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, इसलिए वहां पे कहीं ना कहीं एक equal respect for all religion in education होना जरूरी है। 2002 का केस है। Aruna Rao case upheld secular alignment of the national curriculum. National curriculum में कहीं ना कहीं सेकुलर अलाइनमेंट होना चाहिए, ठीक है। Jain community case 2005, they uh, rejected the plea for recognizing Jain as a minority, ठीक है। Critiquing the minority majority distinction, बिल्कुल सरकार ने माइनॉरिटी मेजॉरिटी का डिस्टिंक्शन बना के रखा है। अब ये नहीं कि आप इससे क्या होगा, किसी एक रिलीजन में आप शामिल हैं, हिसाब से हिंदुज्म में ही देखा जाता है जोड़ के, ठीक है, तो आप अगर उनसे अलग आपको अगर माइनॉरिटी में कंसीडर किया जाएगा तो कहीं ना कहीं एक ट्रेडिशन, एक जो सेकुलर फैब्रिक है उसको चोट पहुंचेगी। तो 2005 का ये केस ये दिखाता है। इनटॉलरेंस डिबेट 2015 बहुत चला था, कई फिल्म और एक्टर्स ने भी बोला था इनटॉलरेटेड है फलाना धमाका, बहुत सारी चीजें। तो कहीं ना कहीं reaffirmed judiciary role in protecting rights and promoting tolerance for national growth, ठीक है। तो राष्ट्र के विकास के लिए टॉलरेंस को प्रमोट करना अधिकार है और उसमें जुडिशरी जो है वो उसमें कहीं ना कहीं आपके अधिकार को भी प्रोटेक्ट करेगा और वो टॉलरेंस को प्रमोट भी करेगा। ये भी हमें सुप्रीम कोर्ट के तहत देखने को मिला था। तो आई होप यहाँ पे भी चीज़ें आपको, आ, थोड़ी बहुत क्लियर हो गई होंगी, ठीक है जी हाँ। चलिए अब आगे आते हैं। The representation of people act 1951, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही इलेक्शन वगैरह सब आपको दिख जाएगा, ठीक है। अभी जो इलेक्शंस की बात की थी हमने उसके बारे में यहीं पे देख लेंगे। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है उसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी देना चाहूँगा। जानकारी ये है बच्चों कि आपने लगातार अभी देखा होगा, अब इसके ऊपर मैं दूसरा लेक्चर लेकर आऊंगा, मैं यहाँ पे वो डिस्कस नहीं करूंगा, बहुत लंबा लेक्चर हो जाएगा। I am not going to discuss here the case of Kashi Vishwanath temple, Ram Mandir, Babri Masjid, This and that so on, ठीक है, मैं उसके ऊपर बात नहीं करूंगा क्योंकि इस एक्ट की चर्चा विश्वनाथ टेम्पल के उसमें हुई थी, लेकिन उसके ऊपर मैं लाऊंगा अलग से। पहले आप एक बेस समझो, जब आपका बेसिक स्ट्रांग हो जाए तब डिस्कशन करने में मजा आएगा। अब मैं आपको पहले बेसिक ना पढ़ाऊँ और सीधे आ जाऊँ कि ये मंदिर का मामला और ये सब लेके, तब आप समझने में बहुत प्रॉब्लम होगी। सबरीमाला तो मैं कुछ केस तो आज बताऊंगा हल्का फुल्का, लेकिन बड़े लेवल पर डिस्कशन आपको मिलेगा। अगर आप चाहें तो कमेंट करेंगे, मैं आपको वो बताऊंगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखेंगे कि representation of people act 1951, it plays a crucial role in maintaining the secular fabric of Indian elections. Bharat में चुनाव को लेकर एक सेकुलर फैब्रिक, धर्मनिरपेक्षता का पालन किस प्रकार होना चाहिए, उसके लिए कुछ स्पेसिफिक नियम कानून रूल्स, ठीक है, लागू किए जाते हैं, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 में। और अगर कोई कैंडिडेट इसको वायलेट करता है तो उसको लेकर कहीं ना कहीं उसको कड़ी सजा भी है। जैसे पहला, disqualification of election, section 8 of this act. This section provide for the disqualification of candidate for a period of 6 year, 6 सालों के लिए वह चुनाव नहीं लड़ पाएगा। If the person are found guilty of certain offence related to religion, जैसे अगर आप देखेंगे section 125, using religion for electoral gain, अब धर्म का प्रयोग कर रहे हैं आप इलेक्टोरल गेन के लिए। अब यहाँ पे आप लोग के बहुत से डिबेट आएंगे, बहुत से क्वेश्चन आएंगे, सर सभी तो पार्टियां कर रही हैं। देखो बेटा, कोई भी अगर वोट मांगने जा रहा है उस समय अगर उसने, क्योंकि वो प्राइवेट यार स्पेस है ना लोगों का, अब मान लो कि हमारा कोई नेता अपनी फोटो लेके जा रहा है, देखो देखो हम, हम ऐसे पूजा कर रहे थे, हम ऐसे हैं, हमें इस वोट दो, ये नहीं कर सकता। अलग बात है कि दूसरे लोग हाईलाइट करते हैं, अब सबके लूप होल हैं, लोग प्रयोग करते हैं, लेकिन फिर भी हमारे यहाँ बिल्कुल स्ट्रिक्ट नियम है, क्लियर है कि आप सेक्शन 125 के तहत कि अगर आप रिलीजन का यूज करते हैं इलेक्टोरल गेन के लिए तो आप डिस्क्वालीफाइड हो जाएंगे अगले 6 सालों के लिए। Indian Penal Code section 153 A and 505, committing offences against religion, अगर आपने धर्म के खिलाफ में कोई ऑफेंस किया है, किसी विशेष धर्म के खिलाफ में आपने कभी कोई हत्या की किसी की, धार्मिक उन्माद फैलाया, तो फिर भाई साहब आपको वो डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा इस एक्ट के तहत, ठीक है। Section 8 of representation of people act 1951। Religious institution act 1988, अगर आपने misusing religious shrine and unlawful activity में आप कभी पकड़े गए हो या आपका, आप इसके अंतर्गत गिल्टी फाउंड होते हैं तो फिर आपको यहां भी डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। Place of worship special provision act 1991, distorting the nature of particular shrine, ठीक है, तो कहने के पर्टिकुलर श्राइन के नेचर को अगर आप डिस्टॉर्ट कर रहे हो, अगर आप इसमें इन्वॉल्व हैं, गिल्टी पाए गए हैं, ठीक है, या फिर आप ऐसे चीजों को आप अपना मुद्दा बना के इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो आप डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे इवन जीतने के बाद भी।
क्लियर है? पहले तो आपको हटाई जाएगा, फिर बाद में इनवैलिड कर दिया जाएगा। देखिए सेकंड पॉइंट वही है, invalidation of winning candidate election. The act prohibit the use of religion and religious symbols to promote a candidate's election campaign. ये प्रोहिबिट करता है कि आप रिलीजन का यूज या रिलीजियस सिंबल का यूज नहीं कर सकते to promote candidates election campaign. ठीक है, इलेक्शन कैंपेन को प्रमोट करने वाला आगे बढ़ाने के लिए आप रिलीजन या रिलीजियस सिंबल का यूज नहीं कर सकते। और to adversely affect another candidate chance, क्योंकि ये जो है दूसरे कैंडिडेट के चांस को एडवर्स इफेक्ट करेगा और यहाँ पे इक्वलिटी नहीं रह पाएगी, इस वजह से आप इनवैलिड हो जाओगे। And high court have the power, high court के पास ये पावर है कि अगर उसके पास केस जाता है, अगर समवन, लाइक जो कैंडिडेट जीता है चुनाव, उसमें अगर ये साबित हो जाता है कि रिलीजन या रिलीजियस सिंबल का यूज करके जीता है, जिससे दूसरे व्यक्ति जो है, जो संविधान के नियमों के हिसाब से, जो कानून के नियमों के हिसाब से लड़ रहा था, उसके साथ गलत हुआ है, तो यहाँ पे यह जीता हुआ व्यक्ति जो है उसे कहीं ना कहीं इनवैलिडेशन दे दिया जाएगा और उसके जो, अ, कैंडिडेट को वाइड मान लिया जाएगा, उसके इलेक्शन को जो वाइड मान लिया जाएगा, उसकी जीत को कि अवैध, मतलब वैध नहीं है। क्लियर है? If they commit among other thing a corrupt practice is as defined in section 100। और अगर कुछ ऐसा करता है जो करप्ट प्रैक्टिस है, ठीक है, आगे मैं बताऊंगा, ये देखिए करप्ट प्रैक्टिस में क्या क्या है मैं बताने जा रहा हूं। देखिए सबसे पहले section 122(3, an appeal to vote और refrain from voting on the basis of religion, race, caste, community, language. अगर आप भाषा के आधार पे, कम्युनिटी के आधार पे, कास्ट के बेसिस पे, रेस के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे, ठीक है, आप वोट मांग रहे हो तो। Next, use of religious symbol, अगर आप रिलीजियस सिंबल का यूज कर रहे हो, ठीक है जी हाँ। अब वो अलग बात है कि अगर आपको एक्ट के द्वारा या सरकार के द्वारा आपने सिंबल को अप्लाई किया, आपको मिल जाए, बाई चांस कहीं दूर से कोई रिलीजियस सिंबल की तरह लग रहा हो तो अलग बात है, लेकिन आपको नहीं दिया गया है, आपका रजिस्टर्ड सिंबल नहीं है, आप रिलीजियस सिंबल का यूज कर रहे हैं और केवल वोट गेन करने के लिए, तो आप इनवैलिडेशन जीतने के बाद भी आप इनवैलिड करा, आपका जो विनिंग है, जो आपकी जीत है, उसे वाइड मान लिया जाएगा वैलिड की जगह। ठीक है, यहां तक समझ में आया। नेक्स्ट है प्रमोटिंग एनिमिटी, एनिमिटी एंड हेट्रेड। आपने इलेक्शन के दौरान अपनी जीत के लिए किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी के खिलाफ, रिलीजन के खिलाफ ने, ठीक है, आपने वायलेंस किया, आपने हेट स्पीच दी, क्लियर है, बहुत सारी चीजें, और ये रिलीजन, रेस, कास्ट और कम्युनिटी और लैंग्वेज के बेसिस पे किसी के खिलाफ भी किया। अगर आपने किसी कम्युनिटी बेसिस को उल्टा बोला, भाषा के आधार पे किसी को उल्टा बोला, जाति के आधार, रेस के आधार पे, नस्ल के आधार पे या फिर रिलीजन के आधार पे, तो भाई साहब आप डिस्क्वालीफाई हो जाए, मतलब आप इनवैलिडेशन हो जाएगा जीत भी। नेक्स्ट है प्रोपोगेटिंग द प्रैक्टिस और कमीशन ऑफ सती।
As defined in the Commission of Sati Prevention Act 1987, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे देखो सिंपल सी बात है, प्रोपगेटिंग द प्रैक्टिस और कमीशन ऑफ सती, तो ये भी करप्ट प्रैक्टिस के अंतर्गत आता है। क्लियर है? तो ये तो मैं, मैंने आपको कुछ पॉइंट बताया जहाँ पे एक व्यक्ति डिस्क्वालीफाई और उसकी जीत को हम एक हिसाब से नकार सकते हैं। अब मैं बात कर रहा हूँ सुप्रीम कोर्ट के 2017 के जजमेंट की। जैसा कि अब तक आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई कि रिलीजन के बेस पे, कास्ट के बेस पे, रेस के बेस पे, कम्युनिटी के बेस पे, लैंग्वेज के बेस पे, लेकिन अब तो ये भी आ गया 2017 के जजमेंट पे कि even that of the electorate would amount to corrupt practice and call for the disqualification of the candidate. अब अगर आप इलेक्टोरेट, ठीक है, जो व्यक्ति इलेक्टोरेट है, जो मतलब वो अपने अगर आ, अपने प्रभुत्व के आधार पे चुनाव जीतना चाह रहा है इलीगल, ठीक है, जिसमें इसमें तो बहुत अच्छी क्लियर चीज़ बोली गई थी, ठीक है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, this interpretation was specifically related to use of pronoun his in section 123(3 of the act, thereby broadening the scope of include not just candidate religion but also that of the electorate. अगर वह अपने आप को, मान लीजिए एक पर्सन है, मेल पर्सन है, चुनाव लड़ रहा है, उसके अपोजिशन में कोई फीमेल लड़ रही है, ठीक है, तो वो अपने आप को बार बार बोल रहा है और मतलब फीमेल को भाई औरत कर ही क्या पाएगी, वो चुनाव लड़ी कहाँ पाएगी, वो क्या आपका भला करेगी, मैं हूँ, मैं एक पुरुष हूँ, मेल पर्सन हूँ और मैं आपका विकास करूँगा, ये सब। तो अगर इन चीज़ों का भी प्रयोग होगा, हिज वाला भी कंसेप्ट आएगा, तो कहीं ना कहीं डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। तो इस लेवल पे कंसेप्ट पहुंच चुका है। इसे कहते हैं कि मॉडर्न सोसाइटी में इन चीज़ों का भी ध्यान रखना जरूरी है। यहाँ पे स्टेट का एक्टिव पार्टिसिपेशन है, एक्टिव इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है, और ये कहीं ना कहीं भारत में सेकुलरिटी के साथ साथ जो मॉडर्न सोशल वैल्यूज हैं उनको भी रिफ्लेक्ट करता है। और अगर इन चीज़ों को देखिए तो आपको पता चलेगा कि किस प्रकार से, ठीक है, जो हमारी सोसाइटी है, ठीक है, वो मतलब जो हमारा स्टेट है वो कैसे चीज़ों को बैलेंस लेके चलता है। वो अलग बात है प्रैक्टिस में आपको थोड़ा सा देखने को नहीं मिल पाता है, ठीक है, वो उसको लेकर तो सभी को कहीं ना कहीं चिंता रहती है, लेकिन फिर भी कोशिश सबकी तरफ से हो। कानून जो है हमारे यहाँ बहुत अच्छे हैं, अगर ग्राउंड लेवल पे इस तरीके से वर्क कर जाए पूरी तरीके से तो काफ़ी चीज़ें डेवलप हो सकती हैं। खैर आने वाले समय में होगा क्योंकि मॉडर्न सोसाइटी आ रही है, अब चीज़ें कहीं ना कहीं पीछे जा रही हैं। आगे देखेंगे section 125 of the Representation of People Act 1951 address the offence of promoting religious disharmony during elections.
ठीक है, तो बोला जाता है कि भाई साहब अगर कोई डिसहारमनी फैला रहा है, दो धर्मों के बीच में विभेद, मतलब कहीं ना कहीं मतभेद करवा रहा है, कुछ ऐसी बातें बोल रहा है, ठीक है, तो उस हिसाब से जो रिप्रेजेंटेशन एक्ट 125 है, ठीक है, उसके द्वारा कदम उठाए जाएंगे। उस व्यक्ति को जो है केस चलाते हुए जो भी फाउंड होगा उस हिसाब से उसको सजा सुनाई जाएगी। ऑफेंस डिफाइंड, अब ऑफेंस क्या डिफाइंड किया गया, प्रमोटिंग और अटेम्प्टिंग टू प्रमोट एनिमिटी और hatred between groups based on the religion, race, caste, community और लैंग्वेज। इसके आधार पर अगर कोई ग्रुप है तो आप अगर किसी ग्रुप से आते हैं और दूसरे के खिलाफ में आप कहीं ना कहीं हेट स्पीच दे रहे हैं, ठीक है, बुरी मानसिकता बुरी भावना के तहत काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उसको ऑफेंस माना जाएगा और इस हिसाब से आपका जो इलेक्शन है उसको भी मतलब कहीं ना कहीं समाप्त किया जाएगा। आगे देखेंगे punishment, violation of this section can lead to imprisonment up to three year, तीन साल तक सजा, इंडिविजुअल व्यक्ति होगा तो भी तीन साल की सजा या फिर फाइन, दोनों लब आपको मिले, मतलब यहाँ पे दोनों चीजें देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे पर्पज। अब ये इसलिए रखा गया ताकि हमारे यहाँ पे कम्युनल हार्मनी आ सके, ठीक है, हमारे यहाँ पे सांप्रदायिक सौहार्द बढ़ सके, क्योंकि इंडिया जो है मल्टीकल्चरल सोसाइटी है और इसमें कहीं ना कहीं पीस बहुत जरूरी है, शांति बहुत जरूरी है। क्लियर है? और इलेक्टोरल प्रोसेस में secularism को इंश्योर किया जा सके। तो इन सभी चीज़ों के कारण अगर आप देखेंगे तो पीपल ऑफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 का जो सेक्शन 125 है, ठीक है, किसी भी दूसरे धर्म के खिलाफ में बुरी भावना से बोलते हुए इसे, और अगर आप इलेक्शन प्रचार कैंपेन के टाइम में ये काम कर रहे हैं तो इसके तहत सजा हो सकती है तीन साल की कैद या फिर जुर्माना या दोनों हो सकता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब अब मैं आपको यहाँ पे कुछ तीन एग्जाम्पल दूंगा कि the practice of secularism in India, क्योंकि अभी तक तो मैंने आपको बहुत सारे एस्पेक्ट बताए। एक मैंने आपको बता दिया कि किस प्रकार से हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन कुछ एक्ट बताए, फिर मैंने आपको बता दिया किस प्रकार से इंडिविजुअल और कम्युनिटी राइट्स है, फिर मैंने बता दिया कि कैसे न्यूट्रलिटी है, कैसे स्टेट का इंटरफेरेंस है, फिर मैंने आपको सुप्रीम कोर्ट के केस बता दिए, फिर मैंने आपको ये भी बता दिया कि आ, मतलब रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन एक्ट क्या है। उसके बाद now I am going to discuss the practice of the secularism in India, ठीक है, for with the few examples, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि प्रैक्टिस जो हो रही है, अब आपको एक क्रक्स मिल जाएगा कि इंडियन secularism है क्या। ठीक है, तो आइए ट्रिपल तलाक 2017 में सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट इशू that कि the practice of instant triple talaq, जो तलाक बिद्दत मानी गई है in Muslim personal law, उसमें अगर एक व्यक्ति पत्नी को तलाक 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 तीन बार बोल देता था तो उसका तलाक हो जाता था। इसको लेकर जजमेंट आया, डिक्लेयर अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इसे असंवैधानिक घोषित किया गया, as it was manifestly arbitrary and violated fundamental rights under the article 14, 15, 21, तीन अनुच्छेदों का उल्लंघन कर रहा था संविधान के, इसलिए इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया। नेक्स्ट है gender parity. It aimed to restoring gender parity for Muslim women. अब मुस्लिम वुमेन में जेंडर पैरिटी इक्वालिटी को स्टैब्लिश करने के लिए लाया गया। एक दो बात तो ये, दूसरी बात ये बोलेगी ऑनगोइंग इशू क्या है कि इस, इस रूलिंग के बाद भी अभी भी पॉलीगैमी जारी है, निकाह हलाला जो है वो रिमेन अभी भी है। क्लियर है? ये प्रैक्टिस के ऊपर कभी मैं एक डिटेल में मेरी वीडियो बनी हुई है, लेकिन फिर कभी मैं आपको डिस्कस करके बताऊंगा। नेक्स्ट है लेजिस्लेटिव एक्शन। जैसे मैं अगर नॉर्मल अभी आपको बताऊं, मान लीजिए कि तलाक हो जाता है और अगर वो दोबारा मान लीजिए गुस्से में आके बोल दिया तब दोबारा फिर से वो एक साथ रहना चाहते हैं, तो वह इतना आसान नहीं है। वह जो महिला है विमेन, उसे किसी और से विवाह करना पड़ेगा। क्लियर है? विवाह करने के बाद कुछ समय रहने के बाद में फिर वो दोबारा उसे तलाक लेके और फिर वो इससे विवाह कर सकते। अब ये कंसेप्ट जो है ना, हलाला का कंसेप्ट जो है, ये आपको देखने को मिलता है। और यही कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो आ, एक क्वेश्चन मार्क हमारे यहाँ क्रिएट करता है। जैसे अभी मैं आपको बताऊं, अभी मैं बहुत अच्छा एक मिल गया मुझे, मैं आपको डिस्कस भी करूंगा और बताऊंगा भी। जैसे आपने सुना होगा अभी वो आ, एक साइन चला था, ठीक है, कि ये हलाल का साइन है और ये ऐसा है। अभी आपने देखा होगा जैसे आ, हलाल किया हुआ चीज़ खाते हैं एक रिलीजन में पर्टिकुलर, दूसरे रिलीजन में वो हलाल की हुई चीज़ नहीं खाते हैं, ऐसा जो आपने देखा होगा। तो उसको लेकर जो एक साइन चला था उसको लेकर सरकार ने रोक लगाई, तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो लाऊंगा, क्योंकि करंट एग्जाम्पल से आपको मालूम होना चाहिए किस प्रकार से प्रैक्टिस हो रही है। ठीक है, अब सरकार ने एक लेजिस्लेटिव एक्शन लिया। The Muslim Women Protection of Right on Marriage Bill 2019 was proposed to make instant talaq illegal. मतलब जो इंस्टेंट तलाक है ना वो इलीगल होगा, ऐसा भी ये नहीं। एक जगह तो है तलाक की इद्दत कि भाई पहले तलाक बोला तब तीस दिन रहिए साथ में, फिर नहीं जमी तो फिर तीस दिन रहिए साथ में, फिर तीसरी बार अगर फिर नब्बे दिन के पूरे समय में भी नहीं रह पाए तो फिर तलाक हो जाना चाहिए। तो ठीक है, ये ठीक है, लंबा समय है, गुस्से में आए तो नब्बे दिन तो मैं तो दिल बदल ही जाएगा, लेकिन हार्ट चेंज तो हो ही जाएगा, वो उस तरह से चेंज नहीं, ठीक है, इमोशन जो है वो तो आएंगे ही, लेकिन अगर आपने इंस्टेंट गुस्से में बोल दिया फिर तलाक हो गया तो ये तो गलत है ना।
ठीक है, है तो मानो इंसान से गलतियाँ होती हैं, लेकिन इसको लेकर कहीं ना कहीं एक सरकार के द्वारा किया गया विरोध काफ़ी हुआ। विरोध इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ये खराब था, कुछ लोग मानते थे सही भी है, लेकिन बस यही है कि वही होता है कि गवर्नमेंट क्यों इंटरफेयर कर रही है। एक थोड़ी सी जो दूसरी चीज़ें हैं, दूसरी जो, अ, एक नैरेटिव चलाया गया कि सरकार का interference this and that and उसके लिए लोगों ने विरोध किया, बाकी सही था। बाद में खुले रूप से इसका स्वागत किया गया महिलाओं के द्वारा बहुत बड़े स्तर पे। सबरीमाला वर्डिक्ट अगर आप देखते हैं तो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसमें क्या था, prohibited women on the of the menstruating age from entering Sabarimala temple, एक खास एज, ठीक है, अ, कि महिलाओं को, ठीक है, मंदिर में जाने से मना किया गया। सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया कि allowed women to all ages to enter the temple, ठीक है, सभी एज ग्रुप की महिलाएँ जो हैं वो मंदिर में जा सकते हैं, breaking the age old tradition, एक बहुत लंबे ट्रेडिशन को क्या करता है, तोड़ता है। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस क्या है, the practice was seen as the violation of the right to religion under article 25(1 of Hindu women. वही अगर आप देखेंगे कम्युनिटी बेसिस पे मैंने आपको बताया था। आप बताइए पर्टिकुलर एक रिलीजन है, उस रिलीजन में पर्टिकुलर एक कम्युनिटी है, women community for the, uh, this to that age group, ठीक है, उस एज ग्रुप की महिलाओं के साथ गलत हो रहा है, वो अपने ही रिलीजन को प्रैक्टिस नहीं कर पा रही, तो यहाँ पे स्टेट इंटर करेगा, क्योंकि स्टेट ने हमारे यहाँ पे कम्युनिटी राइट दिए हैं और अगर ये कम्युनिटी राइट का उल्लंघन होगा तो स्टेट इंटरफेयर कर। 25(1 जो है the right to religion under the article 25(1, इसका वायलेशन मानते हुए सरकार ने इस पर क्या किया, हस्तक्षेप किया। आर्टिकल 26 इम्यूनिटी क्लेम, ठीक है, जो temple board's claim for immunity was overruled. अब आर्टिकल 26 था, ठीक है, उसने इम्यूनिटी क्लेम मांगा, क्योंकि अभी देखो ना, अभी हम लोगों ने डिस्कस ही तो किया था अभी, ये देखिए right to religious group, clear है। अब इसको लेकर इन्होंने इम्यूनिटी क्लेम मांगा, ठीक है, right to manage its own religious affair, कि भाई हम अपना ओन रिलीजियस अफेयर, अ, क्या करेंगे, मैनेज करेंगे, लेकिन सरकार ने को सुप्रीम कोर्ट ने बोला नहीं, ये ओवर रूल होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको ये एक पॉइंट देखने को मिल जाता है। लास्ट है cow slaughter and cultural sensitiveness. अब गवर्नमेंट का एक्शन क्या हुआ कि environment ministry restriction on the sale of cattle for slaughter under the prevention of cruelty of to animal rule 2017, एक तो ये कानून है। Cultural response, sharp reaction from southern and north eastern state where beef consumption is culturally accepted. अब साउथ में और नॉर्थ ईस्ट स्टेट में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे बीफ जो है वो कल्चर में ही है, लोग उसको कंज्यूम ही करते हैं, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल एस्पेक्ट में अगर आप देखेंगे, दो differences to Hindu sentiment is noted under article 48, the imposition of majoritarian views raises concern about pluralistic fabric of the country. तो यहाँ पे एक मेजोरिटेरियन व्यू आया, ठीक है, जहाँ पे एक मेजॉरिटी है किसी स्टेट में, उसके कुछ रिलीजियस प्रैक्टिस हैं, अगर उनका उल्लंघन हो रहा है तो वहाँ पे सरकार क्या किया, मतलब गवर्नमेंट क्या किया, इंटरफेयर की। Supreme Court intervention following this the government agree to revisit the rule, ठीक है, सरकार जो था वो रिविजिट द रूल पे फोकस किया। और आप देख सकते हैं कि ये सारी चीज़ आपको देखने को मिलती है। एक्चुअल में मैंने इसको जल्दी इसलिए कराया क्योंकि मैं कुछ पॉइंट पे लेके आपके लिए मैं शॉर्ट में पंद्रह पंद्रह मिनट का लेक्चर लेकर आऊँगा, ठीक है, क्योंकि इनको मैं थोड़ा डिटेल में डिस्कस करूँ क्योंकि यहाँ पे पॉइंट कम है और ये पूरा आपको एक, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए पढ़ाया गया कि हमारे यहाँ पे secularism को लेकर कौन-कौन सी अंडरस्टैंडिंग आपको देखने को मिलती है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखिए बच्चों, तो कुछ चीज़ें तो मैंने आपको पढ़ा दी, जैसे इसमें क्या-क्या लिख सकते हैं आप। जैसे आप secularism पे आप लिख सकते हैं कि secularism है क्या। दूसरा secularism एंड Indian Constitution, ठीक है। फिर आप ये भी लिख सकते हैं secularism, religious neutrality, clear of the state. फिर आप secularism, ठीक है, और state actively participation, actively participation of state, active participation of state, ठीक है। फिर आप यहाँ से ये भी क्वेश्चन आप देख सकते हो सुप्रीम कोर्ट एंड स्टेट। फिर आप यहाँ से ये भी देख सकते हो पीपल ऑफ रिप्रेजेंटेशन एक्ट, ये आपको एक देखने को मिलेगा। तो मुझे लगता है कि मैंने बहुत बड़े लेवल पे, युद्ध स्तर पे बहुत जल्दी बहुत सारे पॉइंट आपको कवर कराने की कोशिश की है, ताकि ये चीज़ें आपके लिए क्या हो जाएंगी, ईजी हो जाएंगी, ठीक है। यहीं पे आप देखेंगे इसके पहले वाले जो बच्चे नए हैं इसको अभी देख रहे होंगे, उनको मैं बता दूं, पहले देखिए मैंने यहाँ पे डिस्कस किया रखा है, ठीक है, कि secularism वेस्टर्न और इंडियन secularism क्या है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए एक अच्छा सा आंसर जो है, आपसे उम्मीद है कि आप एक अच्छा आंसर जो है यहाँ पे लिख के देंगे, ठीक है। हाँ, मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप बता देता हूँ, at the rate Deepak one U P S C, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है। कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। आपको ये नोट्स यहीं पे मिलेगा। दूसरी बात है, कुछ क्वेश्चंस जो हैं ग्रुप पे पड़े हुए हैं, और भी जो क्वेश्चन मैंने बताया इनको फ्रेम करके मैं आपको बताता हूँ। तो मैं कुछ क्वेश्चंस आपको दूंगा जिसको आप घर पे प्रैक्टिस करें, कोशिश करें कि जो छोटे क्वेश्चंस हैं उनको छः मिनट से सात मिनट के अंदर और जो बड़े क्वेश्चन हैं उनको आठ से नौ मिनट के अंदर लिखने की, लिखने का प्रयास करें। अभी आपको लगेगा अगर आप बिगनर हैं तो आपको आधे आधे घंटे तक लग जाता होगा, लेकिन जितनी जल्दी आप इसको कहीं ना कहीं आप प्रैक्टिस में ला सकते हो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको पढ़ा तो दिया जाएगा लेकिन टाइम फ्रेम में लिखना और विथ एग्जाम्पल्स ये बहुत ज़रूरी है। तो नेक्स्ट लेक्चर में यूसीसी का लेकर आऊँगा और यूसीसी के लेक्चर पे आपके साथ में एक डिस्कशन होगा कि कैसे इसको आगे बढ़ाएं। दूसरी बात, indian society आप सभी को मालूम होना चाहिए बेटा कि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि नब्बे नंबर के क्वेश्चन की बात ही नहीं है कि क्वेश्चन इतने नंबर का आया, इतने मार्क्स का आया, कि लगातार UPSC यहाँ से पूछ रही है। इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हो UPSC की तो सोसाइटी को जानना तो बहुत जरूरी है। और इवन केवल सोसाइटी को जानना ही नहीं है, उसको उस लेवल पे आप डिस्कस करिए, उस लेवल पे आप आंसर लिखिए। करंट अफेयर जो है मैं अभी स्टार्ट करूंगा, एक बार ये बेसिक सात आठ टॉपिक तो है, और इतने कम टॉपिक में अगर इतना अच्छा नंबर मिल सकता है तो क्यों ना हम लें। ठीक है, तो बस इसी के साथ, इसी क्रम के साथ हम लोग आगे बढ़ेंगे, इसको कंप्लीट करेंगे और अच्छे से मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। दूसरी बात मैं यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, एक और बेनिफिट, मेरी क्लास जो है आपको योजना की मिलेगी। योजना मैगजीन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। और इसके जो आर्टिकल्स हम लोग अलग अलग थीम बेस होते हैं हर मंथ की मैगजीन, तो लास्ट इंफ्रास्ट्रक्चर थी उसमें मैंने कुछ एक क्लास ली है, एक क्लास आपको जो है वो फिर फ्राइडे को मिलेगी, ठीक है, वो सॉरी सैटरडे को, तो कम से कम आप वो भी क्लास लें तो ताकि आपको कहीं ना कहीं एक हैबिट देखने को मिलेगी। क्लियर है, अब अच्छी प्रैक्टिस हो पाएगी आपके नॉलेज की भी। करंट बेस उसमें आंसर राइटिंग भी मैं कराता हूँ, तो उसको भी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। चलिए, thank you so much for watching this session, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।